Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम नेट के पाठ्यक्रम में संकलित इकाई 8 नाटक के अंतर्गत एक और द्रोणाचार्य नाटक के परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। तो आइए देखते हैं इस नाटक के महत्वपूर्ण बिंदुओं को। शंकर शेष हिंदी की साठोत्तरी पीढ़ी के सुप्रसिद्ध नाटककार थे। समकालीन जीवन की ज्वलंत समस्याओं से जूझते व्यक्ति की त्रासदी शंकर शेष के बहुसंख्यक नाटकों के केंद्र में रहती है। नाटककार होने के साथ साथ वे कथाकार भी थे, परंतु सर्वाधिक प्रसिद्धि उन्हें नाटकों के क्षेत्र में ही मिली और प्रायः लोग उन्हें नाटककार के रूप में ही जानने लगे। इनकी प्रकाशित कृतियों को देखते हैं। नाटक में बिन बाती के दीप, फंदी, रक्त बीज, बंधन अपने अपने, एक और द्रोणाचार्य, अरे मायावी सरोवर, कोमल गांधार, चेहरे, पोस्टर, खजुराहो का शिल्पी, बाढ़ का पानी, चंदन के द्वीप, घरौंदा, रत्नगर्भा, राक्षस, नई सभ्यता नए नमूने, आधी रात के बाद, चेतना, धर्म धर्म कुरुक्षेत्र, एक साथ की गाथा, मूर्तिकार, चेहरे, तिल का तार, कालजयी। एकांकी में एक प्याला कॉफी, पुलिया, अजायब घर, त्रिभुज का चौथा कोण। रचना समग्र में शंकर शेष, समग्र नाटक तीन खंड। संपादक हेमंत कुकरेती। एक और द्रोणाचार्य नाटक का प्रकाशन 1972 में हुआ था। महाभारतकालीन प्रसिद्ध पात्र द्रोणाचार्य के जीवन प्रसंगों को आधार बनाकर वर्तमान विसंगति को दिखाया गया है। नाटक का नाटक का दो भागों में विभाजन किया गया है, पूर्वार्ध और उत्तरार्ध। पूर्वार्ध में चार दृश्य हैं, उत्तरार्ध में सात दृश्य हैं। नाटक में वर्तमान शिक्षक की तुलना उस द्रोणाचार्य से की जाती है जिसने एक शिक्षक को अन्याय सहने की परंपरा दे डाली। आइए इस नाटक के उद्देश्य को देखते हैं। नाटक के द्वारा मध्यकालीन द्रोणाचार्य के पौराणिक मिथकीय चित्रण के माध्यम से वर्तमान शिक्षा संस्था में व्याप्त असंगतियों और शिक्षक के पंगु आचरण पर प्रहार किया गया है। इस नाटक में मूलतः दो समस्याओं को उठाया गया है। एक, शिक्षा व्यवस्था में व्याप्त भ्रष्टाचार और अनाचार, और दूसरी वेतन भोगी मध्यम वर्ग में जीवन जीने वाले अध्यापक के अस्तित्व की समस्या है।
इस नाटक में नाटककार ने वर्तमान शिक्षा व्यवस्था में व्याप्त भ्रष्टाचार, पक्षपात, राजनीतिक घुसपैठ तथा आर्थिक एवं सामाजिक दबावों के चलते निम्न मध्यवर्गीय व्यक्ति के असहाय बेबस चरित्र को उद्घाटित किया है। आइए इस नाटक के पात्रों को देखते हैं। इस नाटक में दो तरह की कहानियाँ चलती हैं। दोनों कहानियों के पात्र अलग-अलग हैं। एक कहानी महाभारत के द्रोणाचार्य की है और दूसरी कहानी आज के समय के प्रोफेसर अरविंद की है। पौराणिक पात्रों को देखते हैं। द्रोणाचार्य एकलव्य कृपी जो द्रोणाचार्य की पत्नी है, अश्वत्थामा द्रोणाचार्य का पुत्र, भीष्म, अर्जुन, युधिष्ठिर तथा सैनिक। आधुनिक पात्र में अरविंद नाटक का प्रमुख पात्र प्रोफेसर, लीला अरविंद की पत्नी, यदु अरविंद का साथी जूनियर प्रोफेसर, प्रिंसिपल साठ वर्ष का है, चंदू अरविंद का छात्र बीस वर्ष। अरविंद के कॉलेज का प्रेसिडेंट विमलेंदु मृत शिक्षक, अनुराधा छात्रा जो बीस वर्ष की है। आइए इस नाटक के कथावस्तु को देखते हैं। एक और द्रोणाचार्य नाटक की कथानक। इस नाटक में महाभारत कालीन गुरु द्रोणाचार्य के जीवन के प्रसंगों की संवेदनशील झांकियां प्रस्तुत की गई है। अश्वत्थामा का कृपी से दूध पीने की याचना करना, द्रोणाचार्य का कौरव पांडव कुमारों का आचार्य बनना, एकलव्य से गुरु दक्षिणा के रूप में अंगूठा मांगना, द्रौपदी का चीरहरण करना और युधिष्ठिर युधिष्ठिर का नरो व कुंजरों व अर्धसत्य, इन सभी प्रसंगों के आधार पर प्रोफेसर अरविंद के जीवन की त्रासदी को अभिव्यक्त किया गया है। अरविंद एक मध्यवर्गीय आदर्श और सिद्धांतों पर चलने वाला व्यक्ति है। वह एक प्राइवेट कॉलेज का अध्यापक है। उस पर अपनी कैंसरग्रस्त माँ और विधवा बहन की जिंदगी निर्भर है। लड़का मेडिकल कॉलेज में भर्ती होने वाला है। अरविंद के कॉलेज का प्रेसिडेंट एक व्यापारी है। उसने अपने व्यक्तिगत लाभ के लिए शिक्षण संस्थाएँ खोली है। वह कॉलेज के प्रिंसिपल को प्रलोभन और धमकियाँ देकर ग्रांट के रूप रुपए लेकर अपने लेन देन के व्यवसाय में लगा देता है और हजारों रुपए कमाकर कॉलेज को लौट आता है। प्रेसिडेंट का लड़का राजकुमार कॉलेज में पढ़ता है, जिसे परीक्षा में नकल करते हुए अरविंद पकड़ लेता है। इसकी रिपोर्ट वह यूनिवर्सिटी को भेजकर आदर्श शिक्षा प्रणाली का पालन करता है। अरविंद की पत्नी लीला और मित्र यदु प्रत्याघातों से विचलित हो उसे कभी भी न्याय और सत्य के दुर्गल्य रास्ते पर चलने से रोकते हैं। उनका हौसला तोड़ते हुए यदु कहता है, राजकुमार का विरोध करोगे तो हत्या, चंदू का विरोध करोगे तो सामाजिक हत्या।
हत्या से बच नहीं सकते तुम। राजकुमार और उसके साथी बड़े ही क्रूर हैं। अगर ये लोग विमलेंदु की हत्या कर सकते हैं तो तुम्हारी क्यों नहीं? न्यायप्रिय सत्यवक्ता सच सच्चरित व्यक्ति होने के बावजूद अरविंद कोई भी साहसी निर्णय नहीं कर पाता और विरोध की तकलीफ देह भाषा देह भाषा की जगह समझौते की सुविधाप्रद भाषा बोलने लगता है और सत्ता के कभी भी नहीं टूटने वाले चक्रव्यूह में फंसकर मात्र बड़े बड़े निरर्थक शब्द थूकने वाला नपुंसक बुद्धिवादी बनकर रह जाता है। अपने प्रिय छात्र चंदू का धैर्य बंधाकर वह प्रेसिडेंट के दबावों के आगे झुक जाता है। इतना ही नहीं, चंदू को छात्रों को भड़काने के अभियोग में कॉलेज से निकाल दिया जाता है। प्रेसिडेंट अपने वादे के अनुसार अरविंद को प्रिंसिपल बना देता है। एक दिन राजकुमार कॉलेज की छात्रा अनुराधा की एकांत का लाभ उठाकर उसे बलात्कार करने की कोशिश करता है। संयोग से उस दिन अरविंद वहां पहुंचता है और अनुराधा को बचा लेता है। अनुराधा उसके कहने पर राजकुमार के विरुद्ध रिपोर्ट कर देती है, किंतु इस बार भी प्रेसिडेंट बीच बचाव का रास्ता ढूंढकर केस को रफा दफा कर देता है। अनुराधा इस मामले में दृढ़ता से आगे बढ़ती है, पर राजकुमार के गुंडे उसे मारकर रास्ते पर फेंक देते हैं। लोग उसे आत्महत्या समझते हैं। यह कहानी एक मोड़ लेती है। प्रेसिडेंट बीमार पड़ जाता है। ब्लड प्रेशर की तकलीफ से निस्तार पाने के लिए वह डॉक्टर की सलाह से सुबह शाम घूमने जाने के लिए तैयार हो जाता है। अब प्रेसिडेंट रोज अरविंद के साथ टहलने जाने लगता है और वह एक शाम गिरकर मर जाता है। अरविंद पर प्रेसिडेंट को धकेल कर मार देने का अभियोग चला जा, चलाया जाता है। चंदू चश्मदीद गवाह के रूप में अरविंद के खिलाफ गवाही देता है। यह नाटक चंदू के अर्धसत्य के साथ ही समाप्त हो जाता है। आइए इस नाटक के महत्वपूर्ण पंक्तियों को देखते हैं। एक और द्रोणाचार्य नाटक में शंकर शेष ने महाभारतकालीन स्थितियों एवं पात्रों के माध्यम से आधुनिक परिवेश एवं चरित्रों को उद्घाटित करने का प्रयास किया है। एकलव्य और अर्जुन के संवादों में ये बात स्पष्ट हो जाती है। एकलव्य, आज आशीर्वाद दे रहे हैं या शाप? क्या आप इस अर्जुन से कभी उसका दाहिना हाथ मांग सकते हैं? क्या आप भीम से उसकी भुजा मांग सकते हैं? अर्जुन, इतिहास आपको कभी क्षमा नहीं करेगा। अगली पंक्ति, लीला का कथन, तुम्हें यह नौकरी किसके कारण मिली? यह मकान अस्पताल में सुविधाएं कौन दिलवा रहा है? अगली पंक्ति, यदु का कथन, अब तुम ही बचे हो साले ईमानदारी और सच्चाई की औलाद, आराम से रहना किस्मत में बदा हो तब ना। अगली पंक्ति, यदु का कथन, पहले अपनी चमड़ी बचाओ और तब लगाओ हाथ दूसरों को। अगली पंक्ति, यदु का कथन, माँ कैंसर से अस्पताल में पड़ी है, विधवा बहन हर पहली तारीख को तुम्हारे मनी ऑर्डर का इंतज़ार करती है, लड़के को मेडिकल कॉलेज भेजना है, इनकी तरफ देखो, छोड़ो यह सिद्धांत उदात्त की मूर्खता। अगली पंक्ति, लीला का कथन, जानते हो किस तरह घसीट रही हूँ तुम्हारी गृहस्थी की गाड़ी। अगली पंक्ति, अरविंद का कथन, अब किस किस से डरूं लीला, कॉलेज को दुकान की तरह चलाने वाले उस प्रेसिडेंट से, अंगूठा छाप कमेटी मेंबरों से, चुगली खाने वाले अपने सहयोगियों से, उस लिजलिजे बेहुदे प्रिंसिपल से, विद्यार्थियों से क्या पूरी उम्र डरते ही रहना होगा। अगली पंक्ति, प्रिंसिपल का कथन, इसलिए तो कहता हूँ नौकरी है तो कान बंद कर लो, आंखें मूंद लो, मुंह खुला रखो, बोलने के लिए नहीं, रोटी खाने के लिए। अगली पंक्ति, प्रिंसिपल का कथन लीला के प्रति, सोचो तो घर अंधेरा रखकर मंदिर में दिया जलाने से कोई फायदा होगा। अगली पंक्ति, प्रिंसिपल का कथन लीला के प्रति, केवल औरत ही मर्द को समझा सकती है। लीला का कथन अरविंद के प्रति, कभी सोचो इस घर में अकेले कौन जिया है, तुम, केवल तुम। हम लोगों को कभी अपने अस्तित्व की जानकारी ही नहीं हुई। तुम तय करते रहे कि हम लोग कैसे जिएं और हम लोग उसी तरह जीते रहें, लेकिन अब यह नहीं होगा। अगली पंक्ति, चंदू का कथन राजकुमार के लिए कहता है, वह प्रोफेसरों को अपने बाप का नौकर समझता है और कॉलेज को अपनी जायदाद। अगली पंक्ति, अरविंद का कथन प्रेसिडेंट के प्रति, आपकी भाषा क्या धमकी की भाषा नहीं होती? आप जो चाह कहते हैं क्या वही नियम नहीं होता? अगली पंक्ति, यदु का कथन अरविंद के प्रति, राजकुमार का विरोध करोगे तो हत्या, चंदू का विरोध करोगे तो सामाजिक हत्या, हत्या से बच नहीं सकते तुम। अगली पंक्ति, विमलेंदु का कथन, मृत्यु ने उतार कर रख दिया, चेहरे केवल जिंदा रहते बदले जा सकते हैं, एक दो दस सौ, पर मृत्यु चेहरा हमेशा उतार कर रख देती है। अगली पंक्ति, विमलेंदु का कथन अरविंद के प्रति, बेवकूफ़ बलिदान शब्द वापस ले, मैं तुम्हारे क्लासरूम में बैठा फर्स्ट ईयर का लौंडा नहीं हूँ जो वजनी शब्दों के माया दर्पण में अपना चेहरा झांकने लगूं। मैं शब्दों से परे हूँ, शहरों शहरों से परे हूँ। अगली पंक्ति, विमलेंदु का कथन, और नहीं तो मेरी कोई उम्र थी मरने की। तीन साल पहले शादी हुई थी। फूल सी बच्ची पत्नी का उबलता हुआ प्यार, नाटक की दुनिया में नाम पैदा करने की ख्वाहिश सब धरा का धरा रह गया। अगली पंक्ति, कृपी का कथन, विश्वास क्यों होगा? कभी अपने लड़के की हड्डियाँ गिनी तुमने? भिकमंगे का लड़का कहलाता है तुम्हारा बेटा। मुझसे पूछो कैसे जुटाती हूँ दो जून की रोटी। अगली पंक्ति, कृपी का कथन, मैं कहाँ कहाँ कहती हूँ कि अपमान का घुट पियो, द्रुपद से बदला जरूर लो, पर उतावली में नहीं। योजना बनाओ, उसका नाश उसकी जाति के लोगों से ही कराओ। अगली पंक्ति, द्रोणाचार्य का कथन, शास्त्रों के अनुसार मेरी विद्या केवल ब्राह्मणों और क्षत्रियों के लिए है। अगली पंक्ति, एकलव्य एकलव्य का कथन, लेकिन जन्म पर तो मेरा कोई अधिकार नहीं था। जन्म से पहले अपने माता-पिता तय करने की सुविधा क्या प्रकृति भी देती है? अगली पंक्ति, द्रोणाचार्य का कथन, धर्म की व्यवस्था के लिए जानते नहीं, शूद्रों और वनवासियों को धनुर्विद्या की शिक्षा नहीं दी जा सकती। अगली पंक्ति, द्रोणाचार्य का कथन, एकलव्य का अंगूठा बने रहने का अर्थ समझते हो? धनुर्विद्या पर उसका अधिकार हो जाएगा, धीरे धीरे उसकी जाति का अधिकार हो जाएगा। शक्तिशाली होने के बाद यह क्षत्रियों से स्पर्धा करेंगे और परिणाम होगा वर्णाश्रम धर्म पर संकट। अगली पंक्ति, अर्जुन का कथन, इतिहास कल भी हंसेगा आप पर, जब भी प्रतिभा को जाति और व्यवस्था के नाम पर कुचला जाएगा तो लोग आपको ही याद करेंगे, इतिहास आपको कभी क्षमा नहीं करेगा। अगली पंक्ति, अरविंद का कथन लीला से, क्या सुविधाओं ने तुम्हारी संवेदना को इतना मार डाला है? अगली पंक्ति, प्रेसिडेंट का कथन, अपराध की सार्वजनिक तौर पर स्वीकृति राजनीति में आत्महत्या कहलाती है। अगली पंक्ति, अनुराधा का कथन, सभी पुरुष नामर्द नहीं हो गए हैं सर, मुझे अपनाने वाले भी कोई हैं, उसका प्रेम मुझे लड़ने की ताकत देगा। अगली पंक्ति, विमलेंदु का कथन, अनुराधा के बाप ने अपना विरोध पाँच हजार रुपयों में बेच दिया था। लड़को, लड़की को रातों रात दूसरे गांव भेजने की योजना बन चुकी थी। अगली पंक्ति, विमलेंदु का कथन, आत्मा क्या चीज होती है, केवल शरीर सत्य है, आत्मा वात्मा सब बकवास। अगली पंक्ति, विमलेंदु का कथन, प्रायश्चित ही करना है तो तुम भी आत्महत्या करो, लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं, स्त्री का अपमान कोई नई बात नहीं, यह तो होता ही रहा है। क्या तुम्हारा द्रोणाचार्य कौरवों की दासता छोड़कर चला गया? क्या उसने तलवार उठाई? मेरा नाटक याद क्यों नहीं करते? द्रौपदी का सार्वजनिक रूप से अपमान हुआ, द्रोणाचार्य वहीं खड़ा था, वह चुप क्यों रहा?
अगली पंक्ति, अश्वत्थामा का कथन, क्या दुर्योधन आपका कहना नहीं मानेगा? आपको तो सत्ता का मोह नहीं। क्या आप अपने शिष्यों की पत्नी को सार्वजनिक रूप से अपमानित होते देख सकते हैं? उठाइए अपना धनुष, पर आप चुप रहें क्यों? अगली पंक्ति, कृति का कथन, कृपी का कथन, अपना नपुंसक आचरण ढकने के लिए मुझ पर आरोप लगाते हुए तुम्हें थोड़ी भी लज्जा नहीं आती। मैं पूछती हूँ, तुम्हारा आचार्यत्व कहाँ मर गया? अगली पंक्ति, कृपी का कथन, तुमने चुप रहकर शिक्षक को अन्याय पीने की परंपरा दे दी, आने वाला इतिहास तुम्हें कोसेगा। अगली पंक्ति, द्रोणाचार्य का कथन, युद्ध सर्वनाश मेरी दी हुई विद्या सहस्त्रों बलिदान लेगी, क्योंकि मैंने केवल शस्त्र चलाने की शिक्षा दी है, मैंने उसके आगे ऐसा कुछ नहीं सिखाया है जो मनुष्य को मनुष्य बनाता है। अगली पंक्ति, विमलेंदु का कथन है अरविंद से, यदि व्यवस्था तुम्हें अपने इशारे पर भौंकने वाला कुत्ता बनाना चाहती है तो भौंको, कुत्ते के पिल्लों को जन्म दो, चंदू और युधिष्ठिर मत पैदा करो, राजकुमार और दुर्योधन पैदा करो। अगली पंक्ति, विमलेंदु का कथन, तू द्रोणाचार्य है, व्यवस्था और सत्ता के कीड़ों से पिटा हुआ द्रोणाचार्य, इतिहास की धार में लकड़ी के ठूंठ की तरह बहता हुआ, वर्तमान के कगार से लगा हुआ सड़ा गला द्रोणाचार्य।